हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे YouTube channel cooking and home decor में स्वागत है। आप सब कैसे हैं? मैं ठीक हूँ। आज की वीडियो फिर से आपके साथ कुछ न्यू टिप्स शेयर करूँगी, जो कि टिप्स हमारी डेली लाइफ के लिए काफ़ी यूजफुल टिप्स होते हैं। इन छोटे छोटे टिप्स से हमारे घर के काम बहुत आसान हो जाते हैं और इन टिप्स से हमारे काफ़ी पैसे की भी बचत होती है, जिससे हम और अपने घर के लिए सामान लेकर आ सकते हैं। सबसे पहला मेरा जहाँ पर टिप्स है, जहाँ पर देखिए मैंने लिया गेहूँ का आटा। एक बाउल में मैंने गेहूँ का आटा डाल दिया है। अब इसमें डालूँगी फ्रिज का ठंडा पानी। इसमें फ्रिज का ठंडा पानी डालना है। तो ये हम जो घोल है, जब हम किचन में लेडीज़ काम करते हैं, हमारे कभी हाथ जल जाता है, उंगल जल जाती है, जहाँ कभी कभी बाजू भी जल जाती है, कभी पैन के साथ, कभी तवे के साथ, कभी पतीले के साथ, क्योंकि हम लेडीज़ इकट्ठे ही तीन चार काम गैस पर करते हैं, तो ऐसे कभी कभी टच हो जाता है, तो काफ़ी जलन होती है। अगर ये घोल हम जहाँ पर जल गया हो वहाँ पर अगर लगाते हैं तो काफ़ी ठंडक मिलती है और हमारी जलन है जो बहुत कम हो जाती है। और इससे लग, ये लगाने से हमारे हाथ पर दाग भी नहीं पड़ता। हमें बस डायरेक्ट ऐसे लेकर जहाँ पर भी हमारा जल गया हो वहाँ पर लगा सकते हैं, क्योंकि इतनी जल्दी में जल जाता है, हमें मेडिसन कभी कभी मिलती भी नहीं है। तो गेहूँ का आटा होता है जो हमारे किचन में ही होता है, तो हम इसका यूज़ करके अपनी जलन को कम कर सकते हैं। और जहाँ पर किचन में काम करते हुए हम अपने ऐसे मेडिसिन भी नहीं लगा सकते, तो हम ये सिंपल तरीके से आटे को लगाकर अपनी जलन को कम कर सकते हैं। तो हमारे हाथों पर, बाजू पर ऐसे दाग भी नहीं पड़ता। और दो पाँच मिनट ऐसे ही लगाकर रख देते हैं तो बिल्कुल हमारी जलन ठीक हो जाती है। ये काफ़ी यूजफुल टिप्स था। तो नेक्स्ट टिप्स आ गया, जहाँ पर देखिए कोलगेट ली है मैंने, जो ये कोलगेट है बिल्कुल खाली हो चुकी है। इसमें से सारी ही मैंने कोलगेट निकाल ली थी, ये देखिए निकाल ली थी, बट फिर भी इसमें कुछ ना कुछ, फिर भी इसमें थोड़ी सी कोलगेट रह जाती है। उसका ही मैं यहाँ पर आपके साथ एक जूस शेयर करती हूँ। आजकल जैसे गर्मियाँ हैं तो हम फ्रिज में पानी की बोतल्स ऐसे रखते हैं, इनको वॉश करने के लिए हम ये कोलगेट का यूज़ कर सकते हैं। ऐसे जो स्टील की बोतल होती हैं उनमें भी ये यूज़ कर सकते हैं। जहाँ हमारे पास कांच की बोतल होती हैं, जहाँ बॉल्स होते हैं, उनको भी इनसे क्लीन कर सकते हैं। देखिए जहाँ पर जो मेरे पास कोलगेट थी, ऐसे छोटे छोटे पीस में कट कर लिया। जो भी आप पेस्ट घर पर यूज़ करते हो, ऐसे जब खाली हो जाती है तो इससे हम क्लीनिंग कर सकते हैं। अपनी बोतल जो होती हैं उनको क्लीन कर सकते हैं। ऐसे देखिए छोटे छोटे मैंने पार्ट कट कर दिए। देखिए बीच में कोलगेट है, तो ऐसे छोटे पार्ट कट करने से जो कोलगेट है वो बहुत इजी तरीके से निकल जाती है। तो ये हम, मैंने जो पीस कट किए थे, जहाँ पर देखिए कांच का ही मेरे पास बॉल है, उसको भी मैं क्लीन करूँगी और जहाँ पर बोतल में भी ये कुछ पार्ट पीसेस डाल दिए। तो अब इसमें डालेंगे गर्म पानी। तेज़ गर्म पानी नहीं डालना है, सिर्फ गुनगुना पानी ही डालना है। पानी डालने के बाद इनको शेक करें ताकि जो ये पीसेस में कोलगेट थी वो निकल जाए। ऐसे बंद करके हम इनको शेक कर लेते हैं। एक तो क्लीनिंग भी हो जाएगी और कोलगेट बीच में निकल कर अच्छी तरह से क्लीन कर देगी हमारी बोतल्स को। जहाँ पर देखिए कितनी झग बन गई है। तो ऐसे बहुत छोटा सा टिप्स था, बट हम यूज़ करके अपने ऐसे बोतल्स को क्लीन कर सकते हैं। अगर आपको मेरे टिप्स अच्छे लगे हों, लाइक करना, शेयर करना। जो मेरी वीडियो पर पहली बार आए हैं प्लीज़ वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। जिन्होंने सब्सक्राइब किया है उनका दिल से धन्यवाद करती हूँ। और नेक्स्ट टिप्स आ गया, जहाँ पर देखिए कभी-कभी क्या होता है, वाइट जो कपड़े होते हैं उन पर पेन के काफ़ी निशान पड़ जाते हैं। जब छोटे बच्चे होते हैं, स्कूल में जाते हैं, तो ऐसे उनकी जो ड्रेस होती है उन पर तो ऐसे पेन के निशान काफ़ी बनाकर वो लेकर आते हैं। उसका ही मैं यहाँ पर एक टिप्स आपके साथ शेयर करूँगी। जहाँ पर जो निशान हो वहाँ पर आप डिटॉल ऐसे डाल दें और थोड़ा सा रगड़ दें। तो ऐसे थोड़ा सा रगड़ने के बाद एक बॉल में पानी ले लें और पानी में इसको जहाँ पर दाग था डिप करके फिर से हल्का हल्का रगड़ दें। तो ऐसे जो पेन के निशान हैं बिल्कुल निकल जाते हैं। तो ये बहुत इजी, क्योंकि वैसे ऐसे पेन के निशान निकालना काफ़ी मुश्किल काम होता है, क्योंकि पेन के निशान जल्दी नहीं जाते। हम जितना भी साबुन सर्फ से वॉश कर लें बट पेन के निशान नहीं जाते। ये छोटा सा एक टिप्स था, इसको फॉलो करके बिल्कुल क्लीन हो जाता है। जहाँ पर देखिए मैंने बिल्कुल क्लीन कर दिया, तो ये बहुत जल्दी में भी ऐसे क्लीन हो जाता है। ये भी टिप्स काफ़ी यूजफुल टिप्स है।
तो नेक्स्ट टिप्स ही कोलगेट को लेकर आ गया। देखिए जहाँ पर जैसे अब इसमें बिल्कुल थोड़ी कोलगेट रह गई थी तो बट वो निकल नहीं रही थी, तो हम ऐसे बेलन के साथ ऊपर वाली साइड को सारी कोलगेट को कर दें तो जो अब कोलगेट है ऊपर आ जाएगी और बहुत इजी तरीके से हम इसको निकाल सकते हैं, जिससे हमारे पैसे की भी बचत होती है। ऐसे हम छोटे छोटे टिप्स फॉलो करके भी अपने घर के लिए काफ़ी पैसे की बचत कर सकते हैं। जहाँ पर देखिए इसको फोल्ड कर दें और फोल्ड करने के बाद ये ऐसे ओपन हो रहा था तो मैंने जहाँ पर ये एक क्लिप लगा दिया। अब जो कोलगेट है बीच में वो ऊपर ही रहेगी, तो हम इस कोलगेट को बहुत इजी तरीके से निकाल सकते हैं। और नेक्स्ट टिप्स आ गए ऐसी जो हमारे पास देखिए ज्वेलरी होती है, हम ये अपने कानों में डालते हैं तो कभी-कभी क्या होता है, कई लेडीज़ की ऐसी स्किन होती है कि जैसे ये ज्वेलरी डालते हैं उनके कान ख़राब हो जाते हैं, मतलब पक जाते हैं। उसका ही मैं एक टिप्स यहाँ पर शेयर करती हूँ। लहसुन हमारे किचन में ऐसे होता है, जब भी हमने ये टॉप्स ऐसे डालने हो कानों में तो पहले लहसुन में ऐसे लगा दें। ऐसा लगाने के बाद हम अगर अपने कानों में ये कांटे होते हैं, टॉप्स होते हैं, उनको डालते हैं तो हमारे कान हैं वो ख़राब नहीं होते और ना ही वो पकते हैं। तो ये बस छोटा सा टिप्स था, बट काफ़ी यूजफुल टिप्स था। तो नेक्स्ट टिप्स आ गया जहाँ पर देखिए मैंने लिया एक ग्लास में पानी और ये पानी मैंने लिया और ऐसे देखिए कर्द के साथ इसको हम कट कर देंगे। जैसे ही मौसम चेंज होता है तो बच्चे क्या होता है बीमार हो जाते हैं, उनके गले ख़राब हो जाते हैं। ये पानी अगर हम उनको पिलाते हैं तो उनके गले बिल्कुल साफ हो जाते हैं और ठीक हो जाते हैं। ये सिर्फ एक घरेलू नुस्खा था जो हमारे दादी नानी के नुस्खे होते हैं, उनमें से ये नुस्खा था। इससे हम गले हैं जो बिल्कुल बच्चों के ठीक हो जाते हैं। तो नेक्स्ट टिप पानी को ही लेकर है। जब भी हमारे बच्चे घर से बाहर जाते हैं तो उनको एक गिलास पानी ज़रूर पिलाकर भेजें, क्योंकि गर्मी का मौसम है, नींबू पानी हो, स्क्वैश हो, जो भी हो वो ज़रूर पिलाएं।